तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है आईक्यू एन्यो नाइन प्रो वाइज स्मार्टफोन के बारे में इस स्मार्टफोन के लिए का आप पर सर कस्टमर वेट कर रहे हैं 22 फेवरेटे को लॉंच के जाएगा ऑप इसल एंटर मार्केट में और 8 दिखने को मिलेगा और ये समार्टफोनि आपके लिए कैसा होने वाला है सब कुस हम इस वीडियो में टीटेल के से साथ हम कावर करेंगे तो दोस्तो वीडियो पास रहें आता है तो वीडिये को लाइक कर देजेगा आपका एक लाइक हमारे लिए क्या फिर ज़दे माइनी रखता है तो दोस्तों शुरुआत करते हैं IQNU9 Pro 5G Smartphone के डिजाइन से तो दोस्तों डिजाइन वाइस तो IQNU9 Pro 5G Smartphone बहुती बड़े देखनी को मिल जाता हे डेपरेण गॉल त्व देखनी को मिल जाता है । दिज्याइन के साथ में बहुत यह बड़े देखने को मिल जाता है तो दोस्तों लुकिंग बाइज बहुत ही बड़या देखने को मिल जाता है डिजैन को लेकर बहुत ही बड़या होने वाला है IQ N9 Pro 5G स्मार्टफोन तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं डिस्पेली के बारे में तो 6.67 इंच की बड़ी साइट की 1.5 की डिस्पेल देखने को मिलता है जो कि 144Hz के साथ में आता है HDMI 10 Plus को सपर्ट करता है 1400 मिर्स की ब्राइटन डिस्पेल देखने को मिल जाता है डिस्पेली बहुत भाड़ी दिया गया है तो आपको कोभी दिक्त देखने को नहीं मिलेगा तो दोस्तों यहां पर डिस्पेल बहुत बड़े देखने को मिल जाता है IQ N9 Pro 5G स्मार्टफोन में और अगर बात के बारे में तो लैसे पोसेसर Snapdragon 8 Gen 2 देखने को मिलने वाला है जो की 4nm बेर बेस है 1.7 million के करिब N2 दोस्तों को निकाल के देता है क्वामेंस आपको दोस्तों टॉप नॉज देखने को मिल जाएगा किसे भी यूज में आपको खुभी दिक्कत देखने को नहीं मिलने वाला है 8GB RAM के साथ में 256GB और 12GB RAM के साथ में 256GB देखने को मिलने वाला है और दोस्तों नेक्स बात करते हैं कैमरा के बारे में तो डूल यूल कैमरा से टप देखने को मिलेगा 50MHz का पाइमरी कैमरा सुनी IMS 920 सेंसर देखने को मिलेगा OS का सुपोर देखने को मिल जाएगा 8MHz का अर्टोईट कैमरा अर्टोई कैमरा दोस्तों 16MHz का होने वाला है और इसके सेलफी कैमरा से अब बहुत यह बड़ा क्वालिटी के बेड़ी और सेलफी वरा एकसेट कर सकते हैं और दोस्तों इसके पाइमरी कैमरा से 8K 4K वीडियो रिकुट कर पाएंगे इसके सेलफी कैमरा से 1080p 30 वीडियो रिकुट कर पाएंगे तो दोस्तों कैमरा के सबसे देखा जाए तो डिसन होने वाला है IQ N9 Pro 5G स्मार्टफोन तो दोस्तों इस स्मार्टफोन की कैमरा से अब डिसन क्वालिटी के बेड़ी और सेलफी बेगरे एक्सपेट कर सकते हैं और आगे बरते हैं और दोस्तों बात करते हैं बैटी और चार्जिंग के बारे में तो 5,160 mAh की बैटी देखने को मिल जाता है इसे चार्जिंग करने के लिए 120 वाटी फार चलिंग दिया जाएगा वेटेट और चार्णिंग के मामने में बहुत बाड़िया होने वाला है 120 वाट की फार चालिंग दिया जाएगा तो बहुत ही जली से चाल्ज हो जाएगा और दोस्तों ऐसे एड़डाइच किया गया है कि 0% से लेकर 40% 9 और अगर बात करें उतर फीचर के बारे में देखने को मिलेगा तो फीचर वाइस बहुत ही बढ़िया होगा इसके अलावा यह स्मार्पन करेगा आनुरेट 14 पर वांटो चोई देहने को मिल जाएगा और दोस्तों अगर आपने वीडियो को यहां तक देख लिया है तो चैनल के लिए और दोस्तों बात करें प्रीव बुकिंग की बैनेफिट के बारे में तो ऑन तौजन का आपको डिस्काउं दिखने को मिलेगा तू एस तक आपको वारेंटी दिखने को मिलने वाला है और long के समय आपको allows देखने को मिलने में इसी स्मार्ठफोन में और न दर बात आपको आपका क्या कहना है इस स्मार्टफोन को लेकर आपना राय जरूर दिजाएगा कॉमेट सेक्षिन पर तो दोस्ता मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तक लिए टेंक्स वाचिंग